अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है difference between upper motor neuron lesion and lower motor neuron lesion. ठीक है, upper motor neuron lesion जब होती है ना तो मसल्स के अंदर हाइपरटोनिसिटी आ जाती है। ठीक है, मींस मसल की टोन बढ़ जाती है, जबकि lower motor neuron के अंदर हाइपोटोनिसिटी हो जाती है, मींस मसल की टोन कम हो जाती है। मसल की tone upper motor neuron lesion में ज़्यादा होगी तो रिफ्लेक्सिस भी बढ़ जाएंगे, एग्जैजरेट कर जाएंगे, जबकि दूसरी साइड पे lower motor neuron के अंदर जब हाइपोटोनिसिटी होगी तो क्या होगा कि जो रिफ्लेक्सिस हैं वो कम हो जाएंगे। ठीक है, टोन कम तो रिफ्लेक्सिस कम। Clasp knife mechanism upper motor neuron lesion में देखने को नहीं मिलता, जबकि lower motor neuron lesion में देखने को मिलता है। ठीक है, upper motor neuron lesion के अंदर मसल वेस्टिंग नहीं होती, जबकि lower motor neuron lesion के अंदर मसल वेस्टिंग होती है। ठीक है, upper motor neuron lesion के अंदर babinski पॉजिटिव होता है, ठीक है, जो कि एक्सटेंसर रिस्पॉन्स शो कर रहा होता है, जबकि lower motor neuron lesion के अंदर babinski एब्सेंट होता है और कोई रिस्पॉन्स शो नहीं कर रहा होता। upper motor neuron lesion में एक्सटेंसर रिस्पॉन्स शो कर रहा होता है, जबकि lower motor neuron lesion के अंदर कोई रिस्पॉन्स शो नहीं कर रहा होता। ठीक है, upper motor neuron lesion के अंदर ब्रेन इन्वॉल्व होता है, जबकि lower motor neuron lesion के अंदर spinal cord इन्वॉल्व होता है। upper motor neuron lesion के अंदर फैसिकुलेशंस नहीं होती, जबकि lower motor neuron lesion के अंदर फैसिकुलेशंस मौजूद होती हैं। ये था हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बहुत ज़्यादा पेपर में पूछा जाता है, difference between upper motor neuron lesion and lower motor neuron lesion. ठीक है।